नमस्कार सभी को। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास इलेवेंथ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट आपका चैप्टर है केमिस्ट्री का, जिसका नाम है classification of elements and periodicity in properties, उससे रिलेटेड होने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लोग केवल एमसीक्यूज को डिस्कस ही नहीं करेंगे, उसका आपको एक्सप्लेनेशन बताएंगे जिससे उससे रिलेटेड और भी आपके पास कोई क्वेश्चन आएगा तो आप उसको आसानी से सॉल्व कर सकें। तो पहले में देखिए कहा गया consider the isoelectronic species आपको दी गई हैं। अभी आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज क्या होती है? आइसो का मतलब होता है सेम और इलेक्ट्रॉनिक का मतलब हो गया इलेक्ट्रॉन। तो जिस भी आयंस में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम होंगे तो उसको आइसो इलेक्ट्रॉनिक कहेंगे। तो यहाँ पर सोडियम आयन हो गया, मैग्नीशियम का टू प्लस आयन हो गया, फ्लोरीन आयन हो गया और ऑक्सीजन का आयन हो गया, सब में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या होंगे? सेम होंगे। ठीक है, अगर पूछें कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो इसमें टेन इलेक्ट्रॉन सब में होंगे, इस चीज को आप लोग समझ लीजिए। अब यहाँ पर कहा गया करेक्ट ऑर्डर बताना है increasing length of their radii का। अब देखिए रेडियस जो है वो किस पे डिपेंड करता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। तो रेडियस याद रखिएगा कि जो न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में दो चीजें होंगी, प्रोटॉन होगा, न्यूट्रॉन होगा। अब जितना ज्यादा नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होंगे, ठीक है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स जब ज्यादा होंगे तो रेडियाई क्या होगा, कम होगा। ठीक है, यही इसका कॉन्सेप्ट है। अब यहाँ पर सोडियम में देखेंगे, सोडियम में कितने प्रोटॉन होते हैं, तो सोडियम में ग्यारह होते हैं, मैग्नीशियम में बारह होते हैं, फ्लोरीन में देखेंगे नौ होते हैं और ऑक्सीजन में देखेंगे तो आठ होते हैं। तो सबसे ज्यादा साइज किसका होगा, जिसमें नंबर ऑफ प्रोटॉन सबसे कम है। अब सबसे कम किसमें दिखाई पड़ रहा है, ऑक्सीजन के आयन में, तो ऑक्सीजन का साइज सबसे बड़ा है। उसके बाद देखिए नौ है यहाँ फ्लोरीन में, तो उसके बाद फ्लोरीन का साइज होगा, उसके बाद सोडियम आ जाएगा और लास्ट में क्या हो जाएगा, मैग्नीशियम हो जाएगा। तो मैग्नीशियम में आप देख सकते हैं सबसे ज्यादा प्रोटॉन थे, इसीलिए इसका साइज सबसे छोटा है। तो यहाँ पर सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब देखिए अगला क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, इसमें पूछा गया एक्टिनॉइड इसमें कौन सा नहीं है। तो लेंथेनॉइड और एक्टिनॉइड आपको पता होगा, पूछा गया इसमें कौन सा एक्टिनॉइड नहीं है। तो देखिए यहाँ पर भी आपको एक चीज याद रखनी पड़ेगी कि जो एक्टिनॉइड होते हैं उनका एटॉमिक नंबर कहाँ से कहाँ तक देखने को मिलता है, तो नब्बे से एक सौ तीन तक अगर आप एटॉमिक नंबर देखेंगे तो ये एक्टिनॉइड का होता है। यहाँ पर देखेंगे ये भी एक्टिनॉइड है, ये भी है, ये भी है, लेकिन जो टेरेब्रियम है ये आपका एक्टिनॉइड नहीं होगा, टेरेब्रियम लेंथेनॉइड है। क्या है ये? ये लेंथेनॉइड है, इसको लिख भी देते हैं, लेंथेनॉइड है ये। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे आते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड है। थर्ड क्वेश्चन में कहा गया the order of screening effect. अब देखिए स्क्रीनिंग इफेक्ट का आपको ऑर्डर बताना है ऑफ एसपीडीएफ ऑर्बिटल। देखिए आपके पास जो एसपीडीएफ ऑर्बिटल है उनमें आपको स्क्रीनिंग इफेक्ट बतानी है कि कहाँ पर सबसे ज्यादा होती है और या कहाँ पर सबसे कम होती है, उसके ऑर्डर में आपको अरेंज करना है। ठीक है, of a given shell of an atom on its outer shell electrons. ठीक है, स्क्रीनिंग इफेक्ट के बारे में आपको बताना है। तो स्क्रीनिंग इफेक्ट क्या होती है, सबसे <coughs> सबसे ज्यादा एस में होगी, फिर पी में होगी, फिर डी में होगी और फिर किस में होगी, एफ में होगी। ठीक है, तो स्क्रीनिंग इफेक्ट याद रखिए एसपीडीएफ का यही ऑर्डर है, एस सबसे ज्यादा होता है, फिर पी, फिर डी, फिर एफ। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन सही है।
ठीक है, नेक्स्ट में आते हैं the first ionization enthalpies of Na, Mg, Al and Si are in order. अब देखिए आयनाइजेशन एंथैल्पी की बात यहाँ पर करी गई है। देखिए यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट लगेगा वो भी बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट आपको समझना है। पहले सबका आप क्या करिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर लीजिए। ठीक है, तो Na का अगर देखा जाए तो Na का क्या हो जाएगा, नियॉन रहेगा, और साथ ही साथ आप देखेंगे नियॉन के साथ आप क्या लगा सकते हैं, थ्री एस वन लगा सकते हैं। ठीक है, अब आयनाइजेशन एंथैल्पी पहली बतानी है, इसका मतलब एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से हटेगा, कहाँ से, थ्री एस ऑर्बिटल से इलेक्ट्रॉन हटेगा। ठीक है, इसी तरीके से Mg देखेंगे तो Mg में भी नियॉन आ जाएगा और नियॉन के साथ क्या लगा सकते हैं, थ्री एस टू लगा सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन हटेगा वो थ्री एस से तो हटेगा, लेकिन यहाँ पर क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन है तो इसका मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर इस पूरे, अ, मतलब इस एटम में देखेंगे तो न्यूक्लियर चार्ज क्या होगा, ज़्यादा होगा। अब न्यूक्लियर चार्ज ज़्यादा होगा तो साइज कम होगा, और साइज कम होगा तो कहीं ना कहीं इलेक्ट्रॉन निकालना कठिन है। तो इसका मतलब इस वाले से इलेक्ट्रॉन निकालना कठिन है, तो ज़्यादा एनर्जी चाहिए होगी, तो यहाँ पर एनर्जी की रिक्वायरमेंट क्या होगी, ज़्यादा होगी। इसका मतलब जो मैग्नीशियम है उसका ज़्यादा होगा ionization enthalpy as compare to sodium. इसके बाद एल्युमिनियम पे अगर आए तो एल्युमिनियम का अगर देखेंगे तो एल्युमिनियम का क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर भी क्या कर सकते हैं, नियॉन ले सकते हैं। नियॉन के साथ साथ आप क्या कर सकते हैं, थ्री एस टू, ठीक है, थ्री एस टू ले लीजिए जैसे सब में उसमें लिया था, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, थ्री पी वन हो जाएगा। मतलब यहाँ पर जो हम लोग का इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन हटाना है वो थ्री पी ऑर्बिटल से हटेगा। ठीक है, इसके बाद सिलिकॉन में देखेंगे तो सिलिकॉन में सिंपल सा है, यही वाला जो है उसमें थ्री पी टू हो जाएगा, तो नियॉन रहेगा। ठीक है, नियॉन के साथ आप देखेंगे तो थ्री एस टू रहेगा और क्या हो जाएगा, थ्री पी भी टू हो जाएगा। अब आप समझ सकते हैं यहाँ पर भी क्या हो गया, न्यूक्लियर चार्ज बढ़ गया। न्यूक्लियर चार्ज बढ़ने से क्या होगा, साइज कम हो जाएगा। साइज कम होने से क्या होगा, जो आयनाइजेशन एंथैल्पी होगी वो बढ़ जाएगी। तो आयनाइजेशन एंथैल्पी किसकी ज्यादा होगी, आयनाइजेशन एंथैल्पी अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो सिलिकॉन की ज्यादा है एज कंपेयर टू एल्यूमिनियम। ठीक है, तो यहाँ पर अगर सबसे ज्यादा देखी जाए किसकी है तो सबसे ज्यादा आपको देखने को मिल रही है एमजी की है। ठीक है, तो एमजी हो जाएगा, उसके बाद सोडियम हो जाएगा। ठीक है, और इन दोनों में अगर आप देखेंगे एल्युमिनियम और सिलिकॉन में देखा जाए, अ, कम किसकी होगी, तो एल्युमिनियम और सिलिकॉन में एल्युमिनियम की कम होगी, सिलिकॉन की ज्यादा होगी। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन जो बन रहा है वही इसका सही हो जाएगा। अब आप इसको समझ सकते हैं आसानी से। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन में देखिए क्या कहा गया, the electronic configuration of gadolinium. अब देखिए गैडोलिनियम जो आपको एटॉमिक नंबर दिया है 64, इसका आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताना है क्या होगा। ठीक है, तो गैडोलिनियम जो है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर आप देखेंगे तो क्या हो जाएगा, तो जेनॉन लगेगा साथ और साथ ही साथ four F seven, five D one और सिक्स एच टू। ठीक है, ये इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा। ठीक, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स में देखिए कहा गया the statement that is not correct. क्या पूछा गया है, नॉट पे देखिए हाईलाइट किया गया है क्योंकि नॉट करेक्ट आपको बताना है, कौन सा गलत है आपको बताना है यहाँ पर, ठीक है। तो पहले में कहा गया the properties of elements are periodic function of their atomic numbers, बिल्कुल सही है, ये मॉडर्न पीरियोडिक लॉ है, ठीक है। कौन सा लॉ है ये, मॉडर्न पीरियोडिक लॉ है, ठीक है। मॉडर्न पीरियोडिक लॉ मेंडलीव में आपको पता है एटॉमिक मास के हिसाब से था और मॉडर्न पीरियोडिक लॉ जो है वो एटॉमिक नंबर के हिसाब से, बिल्कुल सही बात है, गलत नहीं है। Non metallic character are less in number than metallic elements, ठीक है। तो नॉन मेटलिक एलिमेंट जो होते हैं वो क्या होते हैं, कम है नॉन मेटलिक एलिमेंट्स, और जो मेटलिक एलिमेंट्स हैं वो ज़्यादा हैं, ये बात बिल्कुल सही है, ठीक है। थर्ड में कहा गया फॉर ट्रांजिशन एलिमेंट्स। अब देखिए ट्रांजिशन एलिमेंट्स की यहाँ पर बात हो रही है, the three D orbital are filled with electrons after three P orbitals and before four S orbital. देखिए ये स्टेटमेंट आपको गलत दिया है, ठीक है। आपको बता देते हैं कि किस तरीके से फिलिंग होती है ऑर्बिटल्स की। तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे टू एस होता है, ठीक है, इसके बाद टू पी होता है, फिर थ्री एस होता है, ठीक है, थ्री एस के बाद थ्री पी होगा, थ्री पी के बाद आप देखेंगे तो फोर एस हो जाएगा, फिर थ्री डी हो जाएगा, थ्री डी के बाद फोर पी हो जाएगा, ठीक है, एंड सो ऑन, ऐसे करके आप देखते चले आएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बोला गया है थ्री डी ऑर्बिटल जो है are filled with electrons after three P, ठीक है। तो थ्री डी जो है क्या वो थ्री पी के बाद फिल होता है, तो थ्री डी जो है थ्री पी के बाद तो होता है, ये तो बात बिल्कुल सही है। लेकिन इसमें देखिए कहा गया बिफोर फोर एस, तो फोर एस के पहले नहीं, फोर एस के बाद है, तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन जो है वो बिल्कुल गलत है इसका। सेवेंथ क्वेश्चन देखिए, सेवेंथ क्वेश्चन में क्या कहा गया, एमंग हेलोजन। अब हेलोजन से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया, इसको देख लेते हैं क्या कह रहा है, ठीक है। तो हेलोजन से रिलेटेड क्या पूछा गया, the correct order of amount of energy released in electron gain. अब देखिए जब इलेक्ट्रॉन को गेन करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपको पता है आउटर मोस्ट शेल में सबके अगर सीधे देखें तो सब इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इलेक्ट्रॉन को जब गेन करेगा तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी पूछी गई सबसे ज्यादा कहाँ पर होगी, मतलब उसका ऑर्डर आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए मेन आपको यहाँ पर ये समझना है, देखिए जब साइज बहुत छोटा हो जाएगा तो इलेक्ट्रॉन को जब आप गेन कराने की कोशिश करेंगे, इलेक्ट्रॉन को डालने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा कि रिपल्शन हो जाएगा, क्योंकि आउटर बाहर भी इलेक्ट्रॉन्स थे, इलेक्ट्रॉन आप भेज भी रहे हैं तो रिपल्शन की वजह से वो नहीं आ पाएगा। तो सबसे छोटा साइज किसका हो इनमें से, तो सबसे छोटा साइज अगर आप देखेंगे तो फ्लोरीन का है, इसीलिए फ्लोरीन का जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होगी वो सबसे कम होगी। तो इसीलिए यहाँ पर अगर देखा जाए तो जो ऑप्शन इसमें सही होगा वो थर्ड ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि देखिए फ्लोरीन को सबसे कम लिया गया, उसके बाद क्लोरीन है, ब्रोमीन है और फिर क्या है, आयोडीन है, ठीक है। तो फ्लोरीन और क्लोरीन में तो सिंपल एक कॉन्सेप्ट लग जाएगा रिपल्शन वाला, लेकिन जनरली होता क्या है, जनरली होता ये है कि जैसे जैसे आप साइज बढ़ाएंगे, ठीक है, जैसे जैसे साइज बढ़ता चला जाता है, एटॉमिक साइज जैसे जैसे बढ़ेगा, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्या होती है, कम हो जाती है, मतलब दोनों क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है। तो इसलिए देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर आयोडीन का सबसे ज्यादा साइज है, तो यहाँ पर इसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी सबसे कम है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट्थ पे आते हैं। एट्थ में देखिए क्या कहा गया, एट्थ क्वेश्चन है the periodic number is the long form of periodic table is equal to. देखिए पीरियोडिक जो नंबर होता है, ठीक है, पीरियड नंबर, पीरियड नंबर नहीं पीरियड नंबर है, आपको पता होगा ग्रुप्स होते हैं, पीरियड होता है, तो पीरियड, पीरियड नंबर जो है वो आपको बताना है in the long form of periodic table is equal to किसके बराबर होता है, ये चीज़ यहाँ पर पूछी गई है। ठीक है, तो बहुत सिंपल सा इसका आंसर है, थर्ड ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, maximum principal quantum number of any element of that period. ठीक है, तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन बिल्कुल सही है। नाइन्थ में कहा गया the element in which electrons are progressively filled in four F orbital are called. अब देखिए जिसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो प्रोग्रेसिवली फोर एफ ऑर्बिटल में फिल होता है उसको क्या कहते हैं, तो उसको लैंथेनॉइड्स कहा जाता है। तो यहाँ पर थर्ड ऑप्शन जो है that is the correct answer. ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेंथ पे आते हैं। टेंथ क्वेश्चन में देखिए क्या कहा गया, which of the following is correct order of size in given species. देखिए आपको ऑर्डर ऑफ साइज बताना है। ठीक है, करेक्ट ऑर्डर ऑफ साइज मतलब यहाँ पर साइज का मतलब कुछ और नहीं है, एटॉमिक रेडियस की यहाँ पर बात हो रही है। ठीक है, अब आपको यहाँ पर हमने एक बात अभी पहले बताई थी, वो यहाँ पर लागू नहीं हो पाएगी। क्यों नहीं हो पाएगी? क्योंकि सब में अगर आप नंबर ऑफ प्रोटॉन्स देखेंगे, क्योंकि आयोडीन ही है तो सबसे सब में नंबर ऑफ प्रोटॉन्स क्या होंगे, सेम होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर तो ये चीज़ लागू नहीं हो पाई, मतलब ये कह सकते हैं आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशी नहीं है, आइसो प्रोटॉनिक स्पीशी कह सकते हैं इसको, क्योंकि नंबर ऑफ प्रोटॉन सब में क्या है, सेम है। तो जब भी ऐसा आपको कोई भी क्वेश्चन मिले तो उसमें आपको केवल ये याद रखना है कि जो एनायन होगा, ठीक है, एनायन जो होगा, एनायन का मतलब होता है निगेटिवली चार्ज्ड, ठीक है, ये बड़ा होगा किससे, पेरेंट एटम से, पेरेंट एटम का मतलब जो आयोडीन है, और ये बड़ा होगा किससे, एंड मतलब ये जो बड़ा हो गया है तो पहली बात समझ में आ गई आपको कि जो एनायन है वो क्या है, पेरेंट एटम से बड़ा है। और जो कैटायन होता है, कैटायन मतलब जो पॉजिटिवली चार्ज होता है वो क्या होता है, ये स्मॉलर होता है पेरेंट एटम से। ठीक है, तो पेरेंट एटम मतलब किससे बड़ा है, तो कैटायन से बड़ा है। तो वही पहले लिखने चाह रहे थे, लेकिन आपको थोड़ा सा अच्छा बता दिया हमने अच्छे तरीके से। तो एनायन जो है वो सबसे बड़ा होगा, फिर पेरेंट एटम होगा, और सबसे छोटा कौन होगा, कैटायन होगा। केवल आपको दिमाग में रखना है कि अगर सेम स्पीशी है या सेम आपके पास एलिमेंट है तो उसमें उसका जो एनायन होगा वो सबसे बड़ा होगा। एनायन का मतलब जो निगेटिवली चार्ज होगा वो सबसे बड़ा होगा, फिर पेरेंट एटम होगा, और उसमें सबसे छोटा कौन सा होगा, कैटायन होगा। अब ये आपको दिया था, ऐसे ही मान लीजिए कोई और एटम आपको दिया होता, जैसे मान लीजिए Na दिया होता, ठीक है, Na प्लस दिया होता और Na माइनस दिया था, हालांकि ये पॉसिबिलिटी बहुत कम है, लेकिन मान लीजिए ऐसा आपको क्वेश्चन दिया, पूछा जाए कि ऑर्डर क्या हो जाएगा, तो सबसे बड़ा हो जाएगा Na माइनस, फिर हो जाएगा Na, और सबसे छोटा कौन सा हो जाएगा, Na प्लस हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो I माइनस सबसे बड़ा है, फिर I और फिर I प्लस, तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है that is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ देखेंगे। इलेवेंथ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है। इसमें कहा गया था फॉर्मेशन ऑफ ऑक्साइड आयन। देखिए O2 जो O2 माइनस है, मतलब ऑक्साइड आयन जो फॉर्म हो रहा है from oxygen atom requires first an exothermic and then an endothermic step as shown in below. देखिए पहला जो स्टेप आपको दिखाई पड़ रहा है उसमें आपको यहाँ पर डेल्टा एच की वैल्यू निगेटिव दिखाई पड़ रही है, इसका मतलब ये एक्सोथर्मिक है, इसमें हीट दी जा रही है। और सेकंड में हीट क्या हो रही है, रिलीज हो रही है। अब यहाँ पर कहा गया thus process of formation of O two minus, मतलब जो ऑक्सीजन आयन है उसका जो फॉर्मेशन है गैस फेज में is unfavourable even though O two minus is isoelectronic with neon, it is due to the fact that. तो ये दो बात पूछी गई है कि ये जो ओ टू माइनस का फॉर्मेशन है ये अनफेवरेबल क्यों है, ये इसके पीछे आपको रीजन बताना है कि रीजन क्या होगा। तो रीजन बहुत सिंपल सा है कि electron repulsion outweighs the stability gained by achieving noble gas configuration. Third option इसमें बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट में देखिए कहा गया आपके पास अब पैसेज दिया गया है, पैसेज से रिलेटेड क्वेश्चन है। देखिए पैसेज तो बहुत बड़ा है, उसको मतलब कोई नहीं है पढ़ने का, केवल आप सीधे सीधे इस क्वेश्चन को ही समझ जाएंगे तो क्वेश्चन से ही आपको आंसर्स क्लियर हो जाएंगे। तो पहले में देखिए कहा गया था एलिमेंट विद एटॉमिक नंबर 57। अब देखिए एटॉमिक नंबर क्या दिया है, 57 दिया है। इसका आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पहले आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये मेनली आपसे पूछा क्या गया है, इसमें पूछा गया है कौन से ब्लॉक से बिलोंग करता है, एसपीडीएफ कौन से ब्लॉक से मतलब बिलोंग करता है, चीज़ यहाँ पर पूछी गई है। तो देखिए इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप करेंगे तो देखिए लास्ट में क्या आएगा, हमको मेनली मतलब लास्ट से ही होता है। तो इसके लास्ट में अगर आप देखेंगे तो फाइव डी वन आएगा और क्या आ जाएगा, सिक्स एस टू आ जाएगा, ठीक है। अब आप देख सकते हैं फाइव डी वन जो है यही आखिरी में फिल हो रहा है, तो ये जो ब्लॉक होगा इसका कौन सा हो जाएगा, डी ब्लॉक का हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, the last element of P block is sixth period is represented by outermost electronic configuration. आपको बताना है इसमें कौन सा है। तो देखिए इसमें जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, four F, uh, fourteen, five D ten, six S two, six P six, ठीक है। अगले पे आते हैं, थर्ड ऑप्शन, थर्ड क्वेश्चन देखिए इसमें क्या कहा गया, which of the element whose atomic number are given below can not be accommodated in present setup of long form of periodic table. तो long form of periodic table में किसको हम लोग नहीं सेटअप कर सकते हैं, तो ये अगर देखा जाए तो 118 तक, क्योंकि इसमें एलिमेंट है तो 126 वाले को इसमें हम लोग नहीं ला सकते, तो ये गलत है इसमें, क्योंकि आपको पता होगा long form of periodic table में जो टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स अभी तक है वो कितने हैं, 118 हैं, तो 126 वाला इसमें अलग हो जाएगा। डी ऑप्शन देखिए, डी पार्ट में देखिए कहा क्या कहा गया, the electronic configuration of the element which is just above the element with atomic number 43 in the same group is. तो 43 के जस्ट ऊपर अगर आप देखेंगे जो एलिमेंट है वो कौन सा होगा, तो 43 के जस्ट ऊपर वाला एलिमेंट देखेंगे तो ये मैंगनीज है। अब मैंगनीज का एटॉमिक नंबर होता है 25, 25 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कर लीजिएगा, इसमें जो फर्स्ट ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, ठीक है। One S two, two S two, two P six, three S two, three P six, three D five, four S two, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, ई ऑप्शन में कहा गया the element with atomic number 35, 53 and 85 all are. अब देखिए यहाँ पर बोला गया 35 हो, 53 हो, 85 हो, ये सब एटॉमिक नंबर किसके हैं, ये सब एटॉमिक नंबर हैं हैलोजन के, ठीक है। तो ये सब हैलोजन है।
ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन थर्टीन में कहा गया electronic configuration of four elements A B C D. अब देखिए यहाँ पर आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दिए गए हैं, ए का ये है, बी का ये है, सी का, डी का। आपको बताना क्या है, it increasing tendency to gain electron. अब गेन इलेक्ट्रॉन को गेन करने की टेंडेंसी आपको बतानी है सबसे ज्यादा कहाँ पर होगी, या जो ऑर्डर पूछा गया है वो आपको यहाँ पर बताना है। देखिए इसमें भी आपको समझना पड़ेगा, बहुत आसान है, कोई बहुत ज़्यादा कठिन क्वेश्चन नहीं है। ठीक है, इसमें देखिए पहले में अगर आप देखेंगे ए पार्ट वाले में तो one S two, two S two, two P six, ठीक है, छः दो आठ दो दस, तो ये क्या है, एक नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन है। ठीक है, कैसा कॉन्फ़िगरेशन है, नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन है। अब क्योंकि नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन है तो क्या होगा, ये इलेक्ट्रॉन को गेन नहीं कर पाएगा, इसकी टेंडेंसी सबसे कम होगी, तो डी को सबसे पीछे रहना चाहिए। ठीक है, ये तो पहले आपको समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। ठीक है, कि डी, डी की अगर आप इलेक्ट्रॉन गेन टेंडेंसी देखेंगे तो ये सबसे क्या होगी, कम होगी। ए की, डी नहीं, डी नहीं है, ये ए है। ठीक है, तो ए की इलेक्ट्रॉन गेन मतलब एक तरीके से जो टेंडेंसी है वो सबसे कम होगी। बी में देखा जाए तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन मिसिंग है, तो दो इलेक्ट्रॉन मिसिंग है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर टू पी सिक्स चाहिए। यहाँ पर देखेंगे तो कितने इलेक्ट्रॉन मिसिंग है, वन इलेक्ट्रॉन मिसिंग है, इसका मतलब यहाँ पर टेंडेंसी थोड़ी ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू बी। और यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर क्या है, टू पी फाइव है। अब टू पी फाइव है, इसका मतलब क्या है कि नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को ऑब्टेन करने के लिए केवल इसको एक चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर डी में सबसे ज़्यादा टेंडेंसी होगी, क्योंकि एक अगर ये इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो तुरंत ये नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन ऑब्टेन कर लेगा। ठीक है, यहाँ पर ये जब एक लेगा तो नोबल गैस नहीं ऑब्टेन करेगा, लेकिन कम, ये इसकी जो मतलब इसका ये जो ऑर्बिटल है ये कंप्लीट हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा टेंडेंसी डी की होगी, ठीक है, फिर सी की होगी, और फिर क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर चाहिए तो बी की होगी, और सबसे कम टेंडेंसी किसकी है, ए की है। तो इस तरीके से आपका ये जो डी सी बी ए है वो आपका सही हो जाएगा। तो सबसे लास्ट में आप देख सकते हैं कौन सा आएगा। लेकिन यहाँ पर अगर बी और सी में देखा जाए, यहाँ पर थोड़ी सी गलती ये है कि बी में अगर आप देखेंगे इसमें दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो इसकी टेंडेंसी ज़्यादा होगी, तो बी पहले आएगा और सी आपका बाद में आएगा। तो इसलिए डी बी सी ए जो होगा वो आपका सही आंसर होगा। तो आप देख सकते हैं डी बी सी ए मतलब ए ऑप्शन जो है वो इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर 14 पे आते हैं। इसमें कहा गया which of the following element can show covalency greater than 4। अब देखिए कोवेलेंसी ग्रेटर देन 4 पूछी गई किसमें होगी, ठीक है। तो ये देखिए बहुत आसान सा क्वेश्चन है। फास्फोरस और सल्फर को अगर देखा जाए तो यहाँ पर फास्फोरस है, यहाँ पर सल्फर है, दोनों में अगर देखें तो जो इसमें वैलेंस शेल होती है वो कौन सी डी ऑर्बिटल यहाँ पर आता है, और क्योंकि यहाँ पर डी ऑर्बिटल वैलेंस शेल में आ रहा है इसलिए हम लोग क्या कहेंगे कि यहाँ पर जो कोवेलेंसी होगी वो ग्रेटर देन 4 होगी। तो इसके दो ऑप्शन सही हैं, सेकंड और थर्ड। ठीक है, अब यहाँ पर जो क्वेश्चंस आपको मिलेंगे वो एक से ज्यादा ऑप्शन भी इसमें सही हो सकते हैं।
Those element impart colour to the flame on heating it. अब देखिए, अब कुछ ऐसे एलिमेंट हैं जब उनको हीट करते हैं तो कुछ कलर आपको देखने को मिलता है। The atoms of which require low energy for their ionization, और ऐसे एलिमेंट जिनके एटम्स को कम एनर्जी चाहिए होती है आयनाइजेशन के लिए, ठीक है। The elements of which of the following group will impart colour to the flame, तो फ्लेम को कौन कलर इंपार्ट करेंगे ये आपको यहाँ पर बताना है। तो देखिए जिसका एटॉमिक नंबर मतलब जो आपको दिया गया है, ठीक है, तो मेनली आपको यहाँ पर ये समझना है कि जो ग्रुप वन और ग्रुप टू के जो एलिमेंट्स हैं, ठीक है, ग्रुप वन याद रखिएगा और ग्रुप टू याद रखिएगा, इन दोनों के जो एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, इनमें आउटर मोस्ट शेल निकालना क्या होता है, आयनाइजेशन एंथैल्पी इसमें सबसे कम होती है, आउटर मोस्ट शेल को निकालना आसान होता है। तो इसी में आप देखेंगे तो क्या होगा कि आपको, अ, कलर दिखाई पड़ेगा फ्लेम में। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो सेकंड जो है जिसका एटॉमिक नंबर टू है ये भी सही है, ठीक है, और साथ ही साथ आप देखेंगे तो इसमें जिसका वन है ये भी आपका बिल्कुल सही है, तो वन और टू जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में कहा गया which of the following sequence contain atomic number of only representative elements. अब देखिए रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स एटॉमिक नंबर इसमें कौन कौन सा है, ठीक है, तो रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स अगर देखा जाए, ठीक है, तो सिंपल सी ये बात याद रखिएगा फिलहाल आप कि जो रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स होते हैं, जो एस और पी के एलिमेंट्स हैं, एस और पी ब्लॉक के जो एलिमेंट्स होते हैं उन्हीं को रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स कहा जाएगा। तो यहाँ पर जो फर्स्ट ऑप्शन है वो इसमें सही हो जाएगा और साथ ही साथ जो फोर्थ ऑप्शन है वो इसमें सही हो जाएगा। ये दोनों क्या है, रिप्रेजेंटेटिव एलिमेंट्स होते हैं। Which of the following elements will gain one more electron readily in comparison to other elements of their group. तो एक इलेक्ट्रॉन को बहुत तेजी से कौन एक्सेप्ट कर लेगा ये आपको यहाँ पर बताना है बाकी के कंपैरिजन में, ठीक है। तो एक इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टेंस की यहाँ पर बात हो रही है, इसमें जो आंसर होगा वो आपका क्या हो जाएगा, दो ऑप्शन इसमें सही हो जाएंगे, एक सल्फर हो जाएगा और आपका क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन हो जाएगा, ऑक्सीजन नहीं क्लोरीन हो जाएगा। तो सल्फर और क्लोरीन इसमें ज्यादा हो जाएंगे, ठीक है, सबसे ज्यादा क्लोरीन का होगा, ठीक है, और उसके बाद सल्फर का होगा। तो यहाँ पर वन और फोर जो है that are the correct answer. Eighteenth question में कहा गया which of the following statement are correct. तो आपको करेक्ट यहाँ पर बताना है कौन सा स्टेटमेंट इसमें करेक्ट पूछा गया है, करेक्ट बताना है। तो helium has highest first ionization enthalpy in the period, बिल्कुल सही बात है, साइज भी छोटा और साथ ही साथ आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, फुल्ली पेयर्ड है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। Second, chlorine has less negative electron gain enthalpy than fluorine, गलत है, ठीक है, ज्यादा होगी। नेक्स्ट में कहा गया mercury and bromine are liquid at room temperature, बिल्कुल सही है। In any periodic the atomic radius of alkali metal is highest, तो एल्कली जो है उनका एटॉमिक रेडियस जो होगा सबसे ज्यादा होगा, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि आपको पता होगा लेफ्ट से राइट जाने पर एटॉमिक रेडियस क्या होता है, डिक्रीज होता है, ठीक है। तो फर्स्ट सही है, थर्ड सही है और फोर्थ सही है, गलत कौन सा है, सेकंड इसमें गलत है।
Which of the following set contains only isoelectronic species. अभी बहुत आसान क्वेश्चन हो गया है। आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज आपको बतानी इसमें कौन सी हुई। आइसोइलेक्ट्रॉनिक आपको बताया था जिसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या रहते हैं, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स सेम रहते हैं, ठीक है। अब आप ये देख लीजिएगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स किसमें क्या है, हम आपको आंसर मेनली बताते हैं। तो बी और सी जो है इसमें ऑप्शन वो सही है, इसमें तीनों में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो होंगे वो क्या होंगे, सेम होंगे, ठीक है। और इसमें अगर देखा जाए तो सब में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बी वाले में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स 18 आपको देखने को मिलेंगे, और सी वाले में जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन देखने को मिलेंगे वो भी आपको 18 ही देखने को मिलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं, in which of the following option order of arrangement does not agree with the variation of property indicated against it. तो देखिए वेरिएशन ऑफ प्रॉपर्टी के साथ साथ यहाँ पर आपको यहाँ पर दिया गया है, तो बताना कौन सा गलत है, डज not मतलब कौन सा गलत है। तो इंक्रीजिंग आयनिक साइज का आपको पहला ऑप्शन ही दिया है ए एल थ्री प्लस, अभी हमने आपको इसका कॉन्सेप्ट बताया था। अब आप उस कॉन्सेप्ट को यहाँ पर लगा सकते हैं तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद दिया गया है बी सी एन ओ, ठीक है, बोरॉन हो गया, कार्बन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया। फर्स्ट आयनाइजेशन एंथैल्पी है, मतलब पहला इलेक्ट्रॉन निकालने में जो एनर्जी लगेगी उसकी बात हो रही है, बिल्कुल सही है यहाँ पर, ठीक है। सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही है। थर्ड में कहा गया I B R C L F electron gain enthalpy, तो इलेक्ट्रॉन को गेन करने में ये भी ऑप्शन बिल्कुल सही है, हम लोग ने पिछले में डिस्कस किया था, ठीक है। इसके बाद हमारा ये हमारा आज का आखिरी सवाल है, which of the following have no unit. तो इसमें पूछा गया है कौन सा ऐसा यहाँ पर क्वांटिटी है जिसकी कोई भी यूनिट नहीं होती है। तो कोई भी यूनिट ना ही इलेक्ट्रोनिगेटिविटी की कोई यूनिट है और ना ही मेटलिक कैरेक्टर की कोई यूनिट है। बाकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी क्योंकि एनर्जी है इसकी भी यूनिट होगी और इसकी भी यूनिट होगी। किसकी यूनिट है, इसकी एनर्जी वाली यूनिट हो जाएगी, ठीक है। जूल, किलो जूल जो भी आप लेना चाहें वो ले सकते हैं। दो और क्वेश्चन बचे हुए हैं उसको भी देख लेते हैं जल्दी से, ठीक है, आपका पूरा चैप्टर हो जाएगा। इसमें कहा गया आयनिक रेडियाई वेरी इन। अब देखिए आयनिक रेडियाई का वेरिएशन आपको बताना है किस तरीके से होता है। तो आपको बताया था इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज के साथ इनवर्स वेरिएशन होता है, मतलब इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज जब ज्यादा होगा, ठीक है, मतलब एक तरीके से प्रोटॉन जब ज्यादा होंगे तो जो रेडियस होगा क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और साथ ही साथ दूसरा आप देखेंगे इनवर्स, ये गलत है, ठीक है। Direct proportion of screening effect बिल्कुल ठीक है, तो स्क्रीनिंग इफेक्ट जितना ज्यादा होगा रेडियस भी उतना ही ज्यादा होगा, मतलब डायरेक्ट प्रोपोर्शन यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है और साथ ही साथ तीसरा ऑप्शन भी बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का हमारा आखिरी सवाल है। इसमें कहा गया an element belongs to third period and group 13, तो पीरियड भी तीसरा दिया है और ग्रुप दिया है तेरहवा। Which of the following property will be shown by the element, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया कौन सी प्रॉपर्टी शो करेगा एलिमेंट। तो सबसे पहले समझिए एलिमेंट कौन सा है, तो ग्रुप 13 का है और पीरियड 3 का है। पीरियड 3 का इसका मतलब इसमें 3 शेल्स होंगी, ठीक है। तो two comma eight comma three इसका अटैक नंबर हो जाएगा। ये कौन सा है, एल्यूमिनियम है। तो एल्यूमिनियम के बारे में पूछा गया है तो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होगा, बिल्कुल सही है। लिक्विड मेटलिक नहीं होगा, सॉलिड और मेटलिक होगा, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन सही है। सॉलिड नॉन मेटलिक तो नॉन मेटलिक तो नहीं है, तो यहाँ पर पहला ऑप्शन और तीसरा ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा।
तो इस तरीके से हम लोग ने ये 23 क्वेश्चन या कह सकते हैं 25 क्वेश्चंस का सेट देखा, जो आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर के क्वेश्चंस थे, पूरा एक्सप्लेनेशन भी हो गया। इसके अलावा और भी हम लोग एमसीक्यूज इस सब्जेक्ट के लेके आएंगे, उसको आप लोग जरूर देखिएगा। और पहले से ही दो तीन चैप्टर के एमसीक्यूज प्रोवाइड किए जा चुके हैं, उसको अभी आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं और अपना रिवीजन अच्छे से कर सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल नहीं, thank you very much, good bye, जय हिंद।